नमस्कार, ShiWaliQ ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। सबसे पहले आप सभी सब्सक्राइबर्स का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को SCRIBE करने के लिए, क्योंकि दोस्तों आपका साथ ही हमारा साहस है। जैसा कि आप जानते हैं, हम HP GK और जनरल साइंस की question series शुरू कर चुके हैं। उसके साथ साथ हम आज से हिंदी GRAMMAR की question series भी शुरू करने जा रहे हैं। यदि आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को SCBRIBE करें और हमारा साथ दें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के विचार से। जिस व्यक्ति ने कभी कोई गलती नहीं की, इसका मतलब उसने कभी कुछ सीखने की कोशिश नहीं की। तो दोस्तों, हर दिन कुछ नया सीखते रहिए, गलतियां होगी, गलतियों से सीख लीजिए और जिंदगी में आगे बढ़िए। आइए देखते हैं आज का पहला सवाल। यथा समय समास है तत्पुरुष, अव्ययीभाव, कर्मधारय या बहुव्रीहि। तो दोस्तों, यथा समय समास है अव्ययीभाव समास। कैसे, आइए डिस्कस करते हैं। समास को लेकर देखिए, आपसे दो तरह के सवाल पूछे जाते हैं। या तो आपसे पूछा जाएगा समास के कितने भेद होते हैं, या आपसे पूछा जाएगा कौन सा समास किस भेद के अंतर्गत आता है, जैसा कि इस सवाल में है। तो समास होता क्या है, दो तरह, दो क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कई परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। वो सवाल ये है कि वर्णों का मेल क्या कहलाता है और शब्दों का मेल क्या कहलाता है। देखिए दोस्तों, वर्णों का मेल कहलाता है आपका संधि और शब्दों का मेल कहलाता है आपका समास। तो यहां पे अगर आप देखें, यथा समय में शब्द हैं आपके पास यथा और समय, तो वे समास जिनका प्रथम पद अव्यय हो, जैसे कि इसमें है यथा, यथा एक अव्यय है जिसका अर्थ होता है अनुसार। तो यदि अव्यय शब्द की जानकारी आपको नहीं है तो जब हम डिटेल में वीडियोस डालेंगे तो आपको इसकी जानकारी हो जाएगी। तो हम बात कर रहे थे वे समास जिसमें प्रथम पद अव्यय होता है या फिर प्रथम पद उपसर्ग होता है, वे अव्ययी भाव समास के अंतर्गत आते हैं। तो यथा समय जिस का अर्थ है समय के अनुसार, ये समास आता है अव्ययी भाव समास में। चलिए देखते हैं अगला सवाल। इनमें से कौन सा शब्द, माफ कीजिए, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? कृपा, जाति, नमक, कुलीन। तो कुलीन ऐसा शब्द है जो कि संज्ञा शब्द कुल से बना है, या फिर हम कहें कुल जो कि एक संज्ञा शब्द है उससे बना हुआ विशेषण शब्द है आपका कुलीन। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? देखिए, दो, तीन, चार, पांच। रचना की जगह हो सकता है आपको एग्जाम में लिखा हो वे उत्पत्ति। वे उत्पत्ति, वे उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कितने भेद हैं? तो वो होते हैं तीन, रूढ़, यौगिक, योग रूढ़। हो सकता है आपको ये सवाल भी आए कि उत्पत्ति के आधार पर, पहले मैंने जिक्र किया वे उत्पत्ति, अब मैं कह रही हूं आपसे उत्पत्ति। उत्पत्ति यानी या फिर स्रोत के आधार पर, स्रोत के आधार पर शब्दों के कितने भेद हैं या कौन-कौन से हैं, तो वो होते हैं तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, संकर। उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। लेकिन रचना या व्युत्पत्ति के आधार पर तीन, रूढ़, यौगिक, योग रूढ़। अगला सवाल, अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि है? देखिए, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय ये आपके ऐसे टॉपिक हैं जिसमें अगर आपको विग्रह, विग्रह यानी कि शब्द को तोड़ना आ गया तो आप ये सभी टॉपिक्स बड़ी आसानी से कर सकते हैं। अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि है? यण, गुण, अयादि या फिर दीर्घ संधि। देखिए, अभ्युदय को अगर आप ध्यान से सुने तो एक शब्द आपको सुनाई दे रहा होगा, उदय। और संधि का एक रूल कहता है कि अगर प्रथम पद के अंत में हो इ या ई और द्वितीय पद के प्रारंभ में हो उ या उ, तो वो यू या यू बना देता है, जैसे कि यहाँ पे बना है। तो अभी का इ और उदय का उ, इसने बना दिया अभियु, अभ्युदय। और ये किसमें होता है? ये स्वर संधि के अंतर्गत यण संधि में होता है। तो इसका जवाब है यण संधि। अगला सवाल है कि अ धन ई ए और अ धन उ ओ स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है? दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि या फिर यण संधि। तो ये जो रूल है आपका, ये आता है आपका गुण संधि के अंतर्गत। देखिए, संधि समास ये बहुत, ये सम, संधि समास ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक है और इनको हम डिटेल में करेंगे। अ, इसके लिए प्लीज़ आप चैनल को SBSCRIBE कीजिए और हमारे साथ बने रहिए।
चलते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। फूल कौन सी संज्ञा है? समूहवाचक, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक या भाववाचक? देखिए, फूल समूहवाचक संज्ञा तो नहीं हो सकती। आते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा पे। फूल व्यक्तिवाचक संज्ञा भी नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि हम किसी पर्टिकुलर फूल की बात नहीं कर रहे, कमल फूल, गुलाब फूल, नरगिस का फूल, हम सिर्फ फूल शब्द को ले रहे हैं। तो ये व्यक्तिवाचक के अंतर्गत नहीं आएगा और ना ही भाववाचक के अंदर, क्योंकि इसके अंदर हमें कोई भावना नजर नहीं आ रही। तो जाहिर सी बात है ये आपका आएगा जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत। अगला सवाल है, लंबोदर कौन सा शब्द है? रूढ़, यौगिक, योगरूढ़ या ये सभी? थोड़ा सा देख लेते हैं रूढ़, यौगिक और योगरूढ़ को। मान लीजिए मैंने एग्जाम्पल लिया कप। इस कप शब्द को अगर मैं तोड़ती हूं, इसका विग्रह करती हूं, विखंडन करती हूं इसका, तो बनकर आता है क और प, जिनका अपने आप में कोई अर्थ नहीं है। यानी कि वे शब्द जिनका, जिनको जब आप तोड़ते हैं उसके बाद उनका कोई अर्थ नहीं रह जाता, वो होते हैं आपके रूढ़ शब्द। मैं एक और एग्जाम्पल लेती हूँ। मैंने लिखा देवालय। ये देवालय शब्द मैंने दो शब्दों से मिलकर बनाया, देव यानी देवता और आलय यानी रहने का स्थान। इन दोनों शब्दों को जब मैंने मिलाया तो बन गया देवालय। इसका अर्थ है देवता के रहने का स्थान। तो वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हों और पहले भी उनका अर्थ सेम था और बाद में भी उनका अर्थ समान है, वे आते हैं आपके यौगिक में। तीसरे हैं आपके योगरूढ़। मैंने आपसे कहा लंबा उदर। अब देखिए उदर होता है पेट, लंबा उदर तो किसी का भी हो सकता है, लेकिन जब मैंने शब्द को जोड़ दिया तो वो बन गया लंबोदर। और लंबोदर हम किसे कहते हैं? गणेश को कहते हैं। यानी कि वे शब्द जो दो शब्दों या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने होते हैं, अलग-अलग उनका अर्थ अलग होता है, लेकिन जब वो दोनों मिल जाते हैं, मिलने के बाद उन, उस शब्द का अर्थ बदल जाता है। जैसे कि लंबा उदर, मोटा पेट या बड़ा पेट। बड़ा पेट किसी का भी हो सकता है, लेकिन जब हमने उस शब्द को लंबा उदर से लंबोदर कर दिया तो वो हम गणेश जी के लिए स्पेसिफिकली यूज करते हैं। तो इन शब्दों को कहा जाता है योगरूढ़ शब्द। तो लंबोदर कौन सा शब्द है? योगरूढ़ शब्द। जैसे कि मैंने कहा पंख ज, पंक यानी कीचड़, ज यानी जन्म लेने वाला। अब कीचड़ में तो कुछ भी जन्म ले सकता है, लेकिन जब मैंने इनको जोड़कर बना दिया पंकज, तो पंकज किसे कहते हैं हम? पंकज हम कमल के फूल को कहते हैं। तो वो भी एक तरह का योग रूढ़ शब्द ही है। आइए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। निम्न में से पानी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अंबु, सर, मेघपुष्प, नीर। अंबु पानी का पर्यायवाची है, मेघपुष्प भी है, नीर भी है। सर पानी का पर्यायवाची नहीं है, ये पर्यायवाची है आपका तालाब का। पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियां, ये बहुत ज्यादा जरूरी हैं। ये लगभग हर एग्जाम में आपसे पूछी जाएंगी, तो जितना ज्यादा आप इनको पढ़ें आपके लिए उतना ही बेहतर है। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। कोई विशेषण है परिमाणवाचक, सार्वनामिक, गुणवाचक, इनमें से कोई नहीं। जब आप कोई शब्द सुनते हैं तो आपके दिमाग में सबसे पहले आता है कि ये तो सर्वनाम है। कौन सा सर्वनाम? अनिश्चयवाचक सर्वनाम। लेकिन जब हम किसी संज्ञा से आगे सर्वनाम लगा दें, संज्ञा से पहले सर्वनाम लगा दें और वो सर्वनाम संज्ञा की विशेषता बताता हो, और वो सर्वनाम संज्ञा की विशेषता बताता हो, तो वो सर्वनाम सर्वनाम नहीं रह जाता, वो बन जाता है सार्वनामिक विशेषण। तो कोई विशेषण है कौन सा? सार्वनामिक विशेषण। चलते हैं अपने अंतिम क्वेश्चन की तरफ। तेंदुआ कौन सा शब्द है? देशज, विदेशज, तत्सम, इनमें से कोई नहीं। यानी कि तेंदुआ शब्द हमने कहाँ से लिया है? जब हमने हिंदी की शब्दावली बनी तो हमने आ, कुछ शब्द तत्सम यानी कि संस्कृत से लिए, तद्भव यानी संस्कृत से हिंदी में बदले, देशज यानी देसी बोलियों से लिए, विदेशज यानी विदेशों से लिए, और संकर यानी दो शब्दों को मिलाकर शब्द बनाया। तो तेंदुआ जो शब्द है वो हमारा देशज है, यानी कि ये देसी बोलियों से उठाया गया या लिया गया शब्द है। तो दोस्तों ये था आज का आखिरी सवाल। ये सीरीज हमारी कंटिन्यू रहेगी। अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को SBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ ये चैनल SBSCRIBE करें। चैनल को SBSCRIBE करने के बाद जो वीडियोस हम अपलोड करते हैं उन्हें रेगुलर देखते रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, अपने विचार रखें और अगले वीडियो को लेकर जल्द ही हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।